नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों आज हम जानेंगे प्लास्टिक व उसके प्रकार के बारे में कि प्लास्टिक कितने प्रकार का होता है। एक फायरमैन को यह पता होना चाहिए कि बिल्डिंग के अंदर या औद्योगिक क्षेत्र के अंदर कौन से प्लास्टिक का यूज करें ताकि उसके अंदर अगर आग भी लग जाती है तो कुछ हद तक उस टेंपरेचर को सहन कर सके। तो इसी कारण से हमें इस प्लास्टिक के बारे में पता होना चाहिए कि कौन सा प्लास्टिक यूज में लेना है और कितने प्रकार के प्लास्टिक होते हैं। पिछला जो राजस्थान फायर सर्विस का जो एग्जाम था उसके अंदर क्वेश्चन पूछा गया कि कंक्रीट कितने प्रकार का होता है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए हमने आज बात करी है प्लास्टिक की। हो सकता है एग्जाम के अंदर ये पूछ लिया जाए, लेकिन फिर भी एक फायरमैन को इनके बारे में पता होना जरूरी है। वर्तमान समय के अंदर प्लास्टिक का यूज दिन प्रतिदिन मानव जीवन के अंदर बढ़ता चला जा रहा है। चाहे भवन निर्माण करने का काम की बात करें या औद्योगिक क्षेत्र की बात करें तो उसके अंदर प्लास्टिक बहुत अधिक मात्रा के अंदर यूज हो रहा है। इस प्लास्टिक के माध्यम से हमें plastic table, seat, plastic bag बनाने का काम करते हैं। यह एक प्रकार का सिंथेटिक मटेरियल होता है जिसका आधुनिक नाम पॉलीमर्स है। बहुत बार पूछ लिया जाता है, जिसका आधुनिक नाम पॉलीमर्स है। इसी के माध्यम से हमें मशीनों के द्वारा प्रेशराइज करके उसकी जो आकृति होती है वो प्रदान करने का काम करते हैं। जो भी कुर्सी, टेबल, सीट वगैरह बनानी होगी तो इसी के माध्यम से हमें बनाते हैं। प्लास्टिक मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है। प्लास्टिक मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है। सबसे पहले आता है थर्मोप्लास्टिक और दूसरा जो आता है वो होगा थर्मोस्टेटिक प्लास्टिक।
ये दो प्रकार के प्लास्टिक होते हैं। जिस प्रकार से कंक्रीट दो प्रकार का होता है, एक रेनफोर्स कंक्रीट और दूसरा प्लेन, तो इसी प्रकार से प्लास्टिक के भी दो प्रकार होते हैं, पहला थर्मोप्लास्टिक और दूसरा थर्मोस्टेटिक प्लास्टिक। थर्मो जो प्लास्टिक होता है इसके अंदर आग का टेम्परेचर सहन करने की क्षमता बिल्कुल भी नहीं होती। इसे थर्मोप्लास्टिक के माध्यम से जो छोटे बच्चे खेलते हैं उनके खिलौने जो तैयार किए जाते हैं तो वो थर्मोप्लास्टिक के माध्यम से तैयार करते हैं। प्लास्टिक जाहिर सी बात है जलते तो सभी हैं, जलते तो आग से सभी हैं, लेकिन कुछ ऐसा है जो कुछ समय तक टेम्परेचर सहन करने की जिसके अंदर क्षमता होगी वो आग को रोकने का काम करेगा। तो इतने समय के अंदर तो हम आग को कंट्रोल कर सकते हैं। तो थर्मो जो प्लास्टिक है इसके अंदर बिल्कुल भी टेम्परेचर सहन करने की क्षमता नहीं होती। अगर आपने किसी भी बिल्डिंग, भवन, इमारत के अंदर थर्मोप्लास्टिक का यूज लिया है तो वो आग को बढ़ाने का काम करेगा, ना कि कम करने का। तो इसे के अंदर अधिक तापमान सहन करने की क्षमता नहीं होती, सहन करने की जो क्षमता है वो नहीं होती। तो इसलिए किसी भी बिल्डिंग के अंदर एक फायरमैन को पता होना चाहिए कि थर्मोप्लास्टिक का यूज बिल्कुल भी ना करें। दूसरा आता है थर्मोस्टेटिक प्लास्टिक। थर्मोस्टेटिक जो प्लास्टिक होता है वो एक मोटी लेयर के माध्यम से, इसके अंदर एक मोटी चादर होती है, उसके माध्यम से इसको तैयार किया जाता है। यह थर्मोप्लास्टिक से अच्छा माना जाता है। माना जाता है कुछ हद तक कि थर्मोस्टेटिक प्लास्टिक के अंदर आग का टेम्परेचर सहन करने की क्षमता है, कुछ हद तक आग को वो रोक के रख सकता है। तो इसलिए जब भी बिल्डिंग के अंदर हमें यूज करना है प्लास्टिक का, या तो यूज बिल्कुल ही नहीं करना, और करना ही है तो हमें थर्मोस्टेटिक प्लास्टिक का यूज करना है। अगर आग लगती है तो कुछ हद तक इसके माध्यम से आग रुक सके और इतने समय में हम आग को कंट्रोल कर सकते हैं। तो इसमें लिखेंगे थर्मोस्टेटिक प्लास्टिक में तापमान सहन करने की क्षमता कुछ हद तक अधिक होती है, अधिक होती है। तो जब भी हमें यूज करना है किसी भी भवन निर्माण करने के दौरान औद्योगिक क्षेत्र के अंदर, तो उस समय हमें थर्मोप्लास्टिक की बजाय थर्मोस्टेटिक प्लास्टिक का यूज करना है। तो यह था आज का क्लास। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक आती रहेगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।